महराची एक बार एक नाई की दुकान में दाड़ी बनवाने गए महराची की दाड़ी में साबुन का प्रयोग नहीं होता था महराची की दाड़ी बनाते बनाते नाई अपना दुखड़ा महराची के सामने रोने लगा मेरा एक ही लड़का है वो भी घर से रूट कर कहीं भाग गया है बहुत खोज कराई लेकिन उसका कोई अतापता नहीं चल पा रहा है घर में सब बहुत उदास हैं ऐसा कहते कहते नाई बिचारा रुआसा हो गया अब महराची किसी के आशू देखी नहीं पाते थे नाई के दुख से करुणा निधान भी द्रवित हो गया वो बोले आ जाएगा आ जाएगा तेरा बेटा पर नाई और जोर से रोने लगा और बोला सभी लोग सारे साधू संत यही तो कहते रहते हैं कि आ जाएगा आ जाएगा पर अभी तक मेरा बेटा नहीं आया अब नाई के ऐसा कहते ही बाबा जी ने तुरंत लगुशंका निवरिती की अपनी इक्षा जाहिर की और सीने से कपड़ा हटा कर दुकान के बाहर दोड़ गए तब तक केवल नाई उनकी एक तरफ की ही दाड़ी बना पाया था दूसरी तरफ की दाड़ी जियो की तियो थी फिर कुछ देर बाद महराज जी पुनः वापस आ गए और बाकी दाड़ी बैठ कर बनवाने लगे जब महराज जी दुकान से जाने लगे तो उन्होंने नाई से कहा आ जाएगा तेरा बेटा आ जाएगा इस घटना के दूसरे ही दिन नाई का लड़का घर आ गया नाई के पूछने पर की तो कहां चला गया था कैसे वापस आया लड़के ने अपने पिता को बताया कल सुबह जब मैं होटल में बरतन दो रहा था तो साधू जैसा एक आदमी आया उसकी आधी दाड़ी बनी हुई थी और आधी जियों की त्यों थी वो मेरे पास आकर मुझसे कहने लगा जल्दी घर जा जल्दी जा तेरी गाड़ी छूटने वाली है तेरा बाप तुझको बहुत याद कर रहा है उसी साधू ने मुझे टिकट के भी पैसे दिये और मैं फॉरन घर चला आया बेटे की ये बात सुनकर नाई हत्प्रभ रह गया वो समझ गया कि ये ही बाबा नीब करोरी होंगे जिनके बारे में वो बहुत कुछ सुन चुका था क्या नाई पर इस करुणा दया के साथ साथ बाबा जी ने साधू संतों की वाणी के प्रती भी उसे पुने आश्वस्त कर दिया था अगर आपकी भी ऐसी कोई अधूरी मनुकामना है तो आप महराज जी को बताए हमारी प्रार्थना है कि आपकी हर मनुकामना महराज जी पूरी करे आशा करती हूं कि आज का ये अंक आपकी साधना में और महराज जी की भक्ती में सहायक सिद्ध होगा इसी प्राकना के साथ मिलते हैं अगले अंक में तब तक के लिए जय बाबा की